सबसे आसान तरीके से बेसन वाली नमकीन आप घर पर भी बना सकते हैं, वो भी एकदम मेरे इजी मेथड से। बहुत ज़्यादा कुरकुरी क्रिस्पी नमकीन बनकर घर पर झटपट से तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने बेसन लिया है, ये मैंने कटोरी से मेज़रमेंट लिया है, आप चाहे तो चाय वाला कप होता है उससे भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने ढाई कटोरी बेसन लिया है, एक कटोरी हो गया दो और उसका आधा बेसन ले आए हैं। यहाँ पे मोटा पतला बेसन नहीं, जो हमें बाज़ार से बेसन मिलता है मैंने वो ही यूज़ किया है, पतले वाला बेसन यूज़ किया है। फिर यहाँ पे हम थोड़ा से बेसिक मसाले डालेंगे, नमक, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, ये अपने स्वाद अनुसार डालें। नमक, हल्की सी मिर्ची और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डालना है। और इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप सरसों का तेल ना डालें। और यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल डालकर अच्छे से इसको मिक्स किया है हल्के हाथ से। और फिर हम पानी की हेल्प से इसका एक डो तैयार करेंगे। थोड़ा सा पतला सा, थोड़ा सा टाइट डो तैयार करेंगे, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा टाइट, सख्त करेंगे आटे को। इस तरीके से हम इसको गूंथ लेंगे आटे को। ये थोड़ा सा हाथ पे चिपकेगा बट कोई बात नहीं, आप इस पे हल्का सा ऑयल लगाकर फिर हम इसको आगे के प्रोसेस में करेंगे यूज़। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। थोड़ा थोड़ा पानी लगाना है, ज़्यादा बैटर को पतला नहीं करना है, ये ध्यान रखें। सिर्फ इस नमकीन का टेस्ट तभी आ सकता है जब आपका ये डो अच्छे से मिक्स हो जाए। जब हमारा ये डो अच्छे से मिक्स हो जाएगा तभी हमें नमकीन का टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा और क्रिस्पी आता है। क्रिस्पी तब आता है जब आप उसको अच्छे हाथ से सेकते हैं। यहाँ पे हम इस डो को थोड़ी देर रेस्ट कर देंगे। यहाँ पे मैंने नमकीन बनाने वाली मशीन ली है। यहाँ पे मैं दिखाया कि ये ये पार्ट्स आते हैं, बट हम जो यूज़ करने वाले हैं वो एक ही जाली यूज़ करेंगे, मीडियम साइज़ की, बारीक वाली यूज़ कर रहे हैं हम। और यहाँ पे हम हाथ पे हल्का सा तेल लगाएंगे, पाँच से सात मिनट रेस्ट किया है आटे के लिए। फिर यहाँ पे इसको ऐसे गोल गोल बेल कर थोड़ा सा इसके अंदर हम इसको ऐड कर देंगे कुछ इस तरीके से जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर यहाँ पर हम इसको कवर कर देंगे, जो मशीन है इस तरीके से बंद कर देंगे राउंड राउंड कर कर। फिर यहाँ पे हम इसको घुमाएंगे ऊपर से इसका हैंडल, तो ये नमकीन बाहर शेप में आ जाती है। कढ़ाई में तेल गरम करके रखा है।
इस बात का ध्यान ज़रूर रखें, कढ़ाई तेल गरम हो बट वो जो आंच है वो मीडियम फ्लेम पे ही रखनी है। उससे आपकी नमकीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी और कुरकुरी वाली नमकीन बनती है। अगर आप फ्लेम तेज़ रखेंगे तो आपकी नमकीन जल्दी से जल जाती है। और इस तरीके से छन्नी की हेल्प से इसको हल्का सा प्रेस करें और टर्न करें, फिर इसको निकालें। जब थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए, ज़्यादा इसको जलाना नहीं है वरना आपकी नमकीन बहुत ज़्यादा जली जली सी हो जाएगी। कुछ इस तरीके से हम सारी बैटर की नमकीन बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा subscribe कर दीजिए, शेयर कर दीजिए मेरी वीडियो को। आपके subscribe करने से मुझे भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वाली नमकीन का मेथड, सबसे आसान तरीके से बनने वाली नमकीन का मेथड कैसा लगा। यहाँ पे हमने बहुत सारी नमकीन बनाकर तैयार करी, देख सकते हैं। सिर्फ ढाई कटोरी बेसन से हमने इतनी सारी कुरकुरी सी नमकीन घर पर ही बनाकर तैयार कर ली है। गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें। अगर आपके यहाँ पे गेस्ट आने वाले हैं और आपको मार्केट जाने का टाइम नहीं मिल रहा है तो झटपट से इस नमकीन को भी आप बनाकर रख सकते हैं। अगर आप मसाले वाले नमकीन खाना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने थोड़ा चाट मसाला लिया है, थोड़ा सा उसमें नमक डाला है और थोड़ा सा उसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कोई भी मसाले हमें इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इससे थोड़ा सा नमकीन हमारे मसाले वाली बन जाएगी। थोड़ा थोड़ा इसमें नमकीन मसाला डालकर नमकीन पर इसको मिक्स कर लीजिए हाथ से और आपकी नमकीन बनकर तैयार है। आप इसको ठंडा कर कर नमकीन को स्टोर भी कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में और इन्जॉय करें। प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए। Thanks for watching.